इस अगनी स्नान को हम क्लेश नाशन क्रिया कहते हैं। इसका मतलब है ऐसा काम जो आपके आसपास इकठा हुई अशुद्धियों को हटा देता है। इसे करने का विशेश तरीका है। और कुछ पीडियों पहले लोग इसे बिलकुल अच्छे से करना जानते थे। हमने बस इस अगनी स्नान से लोगों को कई स्थाई बिमारियों से छुटकारा देलाया। आप रोज नहाते हैं। नहीं मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्यूंकि चन्नाय में वो तीन दरों में एक बार नहा रहे हैं। आप वा नहीं पहुंचें। अभी उसेन सागर में। तो कल शाम में कुछ प्रतिष्टित लोगों की एक ग्रूप से बात कर रहा था। एक सरकारी अफसर ने कहा ये सभी अमीर लोग हर रोज नहा सकते हैं। मैंने पूछा आप कहां से हैं। दक्षिन भारत में हम नहाए बिना घर से बाहर कदम नहीं रखते हैं। चाहे जो भी हो जाए। चाहे हम पानी न पिएं लेकिन हम पहले नहाएंगे। तो ये नई सिंस्कृति मत शुरू कीजिए कि इतने दिनों में नहाईए। और शुक्र है आज शुक्रवार है। तो आप अपने शरीर को पानी से धोते हैं। इसका संबन सिर्फ मिट्टी हटाने से नहीं है। अगर आपके शरीर पर मिट्टी ना भी हो। तब भी कि आपने देखा है कि पूरे दिन के काम के बाद अगर आप पर कई चीजों का बोच जमा हो जाए। और आप आकर नहा लें। तो ऐसा लगता है नया जीवन मिल गया। कैसा होता है। सिर्फ शरीर को साफ करने की बात नहीं है, बात साबुन की नहीं है। बस शरीर पर पानी का बहना। आप जाकर नदी में डुपकी लगाईए। वहां दस मिनिट रुकिए और बाहर आकर देखिए। ऐसा महसूस होगा जैसे आपका नया जन्म हुआ है। क्यूंकि आपको समझने की जरूरत है कि ये शरीर बुन्यादी रूप से पांच तत्वों से बना है। पृत्वी, पानी, अगनी, हवा और आकाश। इस मौसम में हमारे योग केंदर में, क्यूंकि हमारे यहां एक हवा की टनल है, यानि शांत घाटी से मौनसून की हवाएं बहकर इस घाटी में केंदरित हो जाती हैं। और जब यह योग केंदर की ओर आती हैं, तो उनकी रफतार सत्तर से 110 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती हैं, दिन के अलग-अलग समय पर। तो इस समय हमारे सभी लोग साधना करते हैं, वो हवाओं में इस तरह खड़े हो जाते हैं। क्योंकि यह वायू सनान है, जल सनान अब रोज करते हैं, वायू सनान भी किया जा सकता है। योगी हमेशा अपने शरीर पर मिट्टी लगाते थे, लेकिन आज इसने स्पा में मढबात का रूप ले लिया है। ठीक है। तो मढबात भी होता है। इसी तरह से अगनी सनान होता है। इस अगनी सनान को हम क्लेश नाशन क्रिया कहते है। इसका मतलब एक काम जो आपके आसपा से कठा हुई अशुधियों को हटा देता है। क्यूंकि आपका शरीर बस यहीं खत्म नहीं होता। यह इससे आगे मौजूद है। क्या आपने इस पर ध्यान दिया है। शायद महिलाएं इस बारे में पुरुषों से ज्यादा संवेधन शील है। कि किसी को आपको छूने की जरूत नहीं है। अगर कोई कुछ ज्यादा पास आ जाता है। यह कोई मानसिक चीज नहीं है। वो एक अलग बात है। मानसिक और भावनात्मक पहलू होते हैं उन्हें छोड़ दीजे। अगर कोई ज्यादा पास आ जाता है। तो वहीं एक भावना पैदा होती है। आप जान जाते हैं कि आपको कुछ दूरी चाहिए। उन्होंने आप कुछ हुआ नहीं है। बस ऐसे करने से ही कुछ परेशानी होती है न। क्यूंकि शरीर यहीं खत्म नहीं होता। उर्जाएं इससे थोड़ा आगे तक होती है। इससे कितना आगे हैं। यह इस पर निर्भर करता है कि आपकी जीवन उर्जा कितनी उलासित है। अगर आपकी जीवन उर्जा वाकई उलासित है तो आप यह पूरा हॉल उससे भर सकते हैं। वरना यह कम से कम थोड़ा आगे तक होती है। ज्यादा तर लोगों के लिए यह शरीर से तीन से नौ इंच तक बाहर हो सकती है। तो जैसे जैसे आपके शरीर पर अशुधियां इकठी हो जाती हैं। अगर आप बाहर जाएं। मोटर साइकल चलाने पर आप देखेंगे। मैं जब भी मोटर साइकल चलाता हूँ तब थोड़ा जवान हो जाता हूँ। क्यूंकि अगर मैं चार-पांच घंटे चलाकर वापस आता हूँ तो लोग कहते हैं सद्गुरु आपकी दाड़ी काली हो गई है। काला कार्बन लग जाता है। तो आप शरीर पर चीजें एकठी करते हैं। आप उसे धोते हैं। इसी तरह आप ओर्जा सिस्टम पर भी अन्य तरह की चीजें कठी कर रहे हैं। अगर आप इसे पानी से धोएं, तो खुछ अशुद्धियां चली जाएंगी। अगर आप हवा से धोएं, तो कुछ अन्य चीज़ें चली जाएंगी, लेकिन हवा हमेशा वैसे उपलब्ध नहीं होती, आप ये भी देख सकते हैं, लेकिन इन दिनों ये पंखे एक खास रफतार से चलते हैं, पर अगर आपके पंखे सही रफतार पर चलें, और आप उनके नीचे बस कुछ समय बैठें, आप देखेंगे कि आपके अंदर कुछ उचा उठ जाता है, क्या आपने ये देखा है? थोड़ा सा वायू सनान, इसी तरह से एक अगनी सनान होता है, जिससे आप दृष्टी कह रहे हैं, क्या ये हमेशा दूसरे लोगों के देखने से होता ह है या नहीं होता, इस पर प्रशनों उठ सकते हैं, लेकिन आपके आसपास के जीवन का आपके उर्जा सिस्टम पर जरूर प्रभाव पड़ता है, अगर आप में एक आध्यात्मिक प्रक्रिया है, मतलब आप कोई क्रिया कर रहे हैं या कोई ध्यान की प्रक्रिया कर रहे है तो आपको इन चीजों की जरुवत नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं कि खुद को अंदर से कैसे धोना है, अगर आप वो नहीं जानते, तो ये चीजे महत्वपूर्ण हो जाते हैं, मुझे आपको ये बताना चाहिए, कि इसे करने का एक तरीका है, जो कुछ पीडियों पहले लोग अच्छे से जानते थे, लेकिन आज मैं देख रहा हूँ कि वो बस कुछ जला कर ऐसा ऐसा करते हैं, अगर आप योग केंदर में आएं, तो हम विज्ञानिक तरीके से क्लेशनाशन क्रिया करते हैं, जैसे उसे किया जाना चाहिए, हमने लोगों को कई स्थाई बिमार जानी से पीडित कई बच्चों में अगनी स्नान के छे से आठ हफतों के बाद जबरदस्त बदलाव आया है, हमने इसकी उम्मीद कभी नहीं की थी, तो आपकी माता ने जाने या अंजाने में आपको अगनी स्नान देते हुए, शायद आपकी सीखने की शमता कुछ बढ़ा मैं उन्हें नमन करता हूँ कि उन्होंने अगनी स्नान किया